Om Shanti. आज की मुरली जिसे हमने आज अपनी क्लास में सुना, आइए उस पर अब हम मनन और चिंतन करें। बाबा ने आज की मुरली में हमें एहसास कराया है कि बच्चा अब तुम्हारी वानप्रस्थ अवस्था है, वापस घर जाना है, इसलिए बाप और घर को याद करो, पावन बनो, सब खाते खलास करो।
हम क्योंकि कई जन्मों से, दो युगों से शरीर के भान में रहे हैं, हमारा सारा अपना जो जीवन का प्रोग्राम भी है, लाइफ का जो बनाते हैं, वो एक जीवन के लिए बनाते हैं। तो हमने अपने जीवन के लिए हमारे जो पूर्वज थे उन्होंने उसमें अवस्थाएं बता दी। तो उसमें कहा जाता है, आश्रम कहते हैं उसको, एक तो ब्रह्मचर्य आश्रम हो गया, ठीक है, उसके बाद विवाह आदि हुआ, गृहस्थ में आए तो उसका नाम गृहस्थ आश्रम रख दिया।
गृहस्थ।
उसके बाद जब व्यक्ति अपना संसारिक जिम्मेवारियां निभा देता है, उसके बाल बच्चे आदि सेटल हो जाते हैं, फिर उन्होंने कहा अब तुम विड्रॉ करने के लिए तैयारी शुरू कर दो। तो तीसरे आश्रम को उन्होंने वानप्रस्थ कह दिया कि आप देखेंगे पहले लोग वानप्रस्थी सचमुच आश्रमों में जाके रहा करते थे, अपना घर का कारोबार बच्चों को दे देते थे। फिर उन्होंने कहा वहाँ भी जाके फाइनली तुम जो है निवृत्त होकर मानसिक तौर पर संन्यास धारण करो। तो संन्यास आश्रम में पूरी तरह से पुरानी दुनिया से जाने की तैयारी कर लो, ताकि अब तुम्हारा जब मृत्यु का टाइम आए तो तुम पूरी तरह से निवृत्त हो। लेकिन आप जानते हैं कि ये जो आश्रम है ये आजकल चल ही नहीं सकते, लोगों के मोह इतना आ गया, मोह माया में इतना फंस जाते हैं कि वो गृहस्थ तक जाते हैं, फिर गृहस्थ को जंजाल भी समझते हैं, दुखी भी होते हैं, पर उसको छोड़ते नहीं।
नहीं चल सकते।
जैसे कोई मिर्ची खाता रहता और सीसी करता रहता। वानप्रस्थ में जाने का उनका सवाल भी नहीं होता। फिर अब वो वानप्रस्थ अवस्था में जाएं कहाँ, वो सारा सिस्टम चेंज हो गया। फिर उसके बाद संन्यास की तो नौबत ही नहीं आती, इसलिए अलग कर दिए गए कि कई लोग सन्यासी बन जाते हैं जीवन में ही। फिर इस दुनिया में अकाल मृत्यु बहुत है, तो ये चार आश्रम चल ही नहीं सकते। लेकिन भगवान कहते हैं कि मैंने तुम्हें जो ये बताया था वो एक अलग कॉन्टेक्स्ट में बताया था, कि अब फिर बता रहा हूँ कि हे बच्चे, तुम सारी सृष्टि का चक्कर जब पूरा होता है तब तुम्हें वानप्रस्थ अवस्था को धारण करना है। वानप्रस्थ का अर्थ होता है वाणी से परे, यानी निर्वाण भी कहते हैं उसको। तो इसलिए कहते हैं ना लोग निर्वाण को सीख करते हैं कि हमें निर्वाण मिल जाए, पार निर्वाण भी कहते हैं। तो भगवान फिर शिव बाबा आके समझाते हैं कि ऐसा समय मैं अवतरित ही तब होता हूँ जब सभी आत्माओं का, एक्टरों का इस नाटक में पाठ पूरा होता है और सभी आत्माओं को वानप्रस्थ में रहना अर्थात पार निर्वाण में जाना है कि जब अंत होता है तो सभी आत्मा शरीरों को छोड़कर उस निर्वाण धाम जिसमें वाणी है ही नहीं, शांत, वहाँ तुमको जाना। तो अब बाबा ने बताया है ये तुम्हारी वानप्रस्थ अवस्था है, इसलिए तुम्हें बाकी जो बाबा ने बताया है वापस जाने का उस हाँ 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 हाँ।
वापस जाना है, बाप घर को याद करना है, पावन बनना है, सब खाते खलास करना है।
अब देखिए कि पावन बने बगैर उस पावन दुनिया में जा नहीं सकते। वो परमात्मा का घर और आत्मा का घर है, तो जहाँ आदमी ने जाना होता है पहले मानसिक तौर पे वहाँ जाने का करता है, सब खाते खलास कर देता है। किसी ने अमेरिका भी जाना हो परमानेंटली तो यहाँ सारा हिसाब किताब चुकतू करता है। इसलिए बाबा ने ये बताया है कि ये एक्चुअल वानप्रस्थ का समय है सबका। कोई ये ना समझे कि मैं बच्चा हूँ, मैं जवान हूँ, शारीरिक वो बॉडी कॉन्शियस आ जाएगी। सभी आत्माएं इस समय अपनी वानप्रस्थ अवस्था में है।
आज की मुरली में बाबा ने हम बच्चों को धैर्य दिया है।
हम्म,
बाबा कहते हैं कि कोई भी चीज़ जब शुरू होती है तो अवश्य उसमें अनेक प्रकार की बाधाएं आती हैं।
हम्म,
इस यज्ञ में भी बहुत प्रकार के विघ्न पड़ते हैं, लेकिन बच्चे तुम धीरज रखो।
हम्म, हम्म,
क्यों कि एक दिन आएगा जो सब तुम्हारे आगे माथा झुकाएंगे, बांधेलियों के बंधन खलास हो जाएंगे।
हम्म।
ये सब तब होगा जब तुम्हारी अवस्था भी अच्छी होगी। जितना तुम बाप को याद करेंगे बंधन टूटते जाएंगे, विकर्माजीत बनेंगे।
अब देखिए, इसमें बाबा ने हमारे प्रोग्रेस का, सारे यज्ञ के यज्ञ रचता को तो उसका कोई फल मिलता है ना, उसका सारा इतिहास बता दिया कि ऐसा नहीं कि जल्दी से तुम फल खाने की कोशिश करो, है ना। आजकल के लोग क्या हैं, उनमें धैर्य है नहीं, तो भगवान के भी प्रार्थना करेंगे तो क्या कहेंगे, God give me patience but please hurry up. तो आज की दुनिया आप जानते हैं हर चीज़ बहुत हरिड हरिड हो गई है और हरी कॉज is worry. तो भगवान हमें समझा रहा है कि देखो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है पेशेंस रखना।
हम्म।
तुम्हें तीनों लाख कालों का, तीनों लोकों का ज्ञान है, हर चीज़ अपने समय पर होगी और होगी अवश्य। उस समय को हमेशा ध्यान में रखना है, समय से पहले कुछ नहीं हो सकता। इसलिए धैर्य रखो, क्योंकि इस यज्ञ है, ज्ञान यज्ञ भगवान ने रचा है, और ये नया यज्ञ है, नए प्रकार का सारा ज्ञान है, धारणाएं हैं, तो इसमें विघ्न जरूर पड़ेंगे, क्योंकि जो लोग इसको अंडरस्टैंड नहीं करते, कोई चीज़ समय से पहले की होती है। आप देखेंगे कई ऐसे दुनिया में फिलासफर हुए हैं जिन्होंने ऐसी बातें कही जो लोगों के समझ में नहीं आई, उन, उनको उन्होंने जान से ही मार डाला।
उस समय नहीं आए।
इसलिए भगवान कहता है कि यज्ञ में विघ्न आएंगे, और ये शास्त्रों में भी लिखा हुआ है कि यज्ञ करते थे और उसमें राक्षस लोग विघ्न डालते थे।
हम्म।
तो भाव उसका ये है कि जब भगवान यज्ञ करता है तो जो उसके यज्ञ की नई बातों को नहीं समझते, उन, उन, उस, उन लोगों को बंधन डालते हैं जो उनके रिश्तेदार यज्ञ में आते हैं। तो शुरू में ऐसा ही हुआ कि बाबा के ज्ञान में जब जो भी बच्चे आए, उनके परिवार वालों ने औरों ने उसको ना अंडरस्टैंड करके उनके रास्ते में बहुत रुकावटें डाली।
हम्म।
लेकिन भगवान ये भी कहता है कि लेकिन ये भी समझ लो कि जहाँ कहता ना, जब दुनिया में हाहाकार होगा तो तुम्हारा जय जयकार होगा, तो ऐसा दिन भी आएगा जब तुम यज्ञ को सफल करोगे, अपनी धारणाओं में आओगे, तुम्हारा संगठन बढ़ेगा, तो वही लोग अंडरस्टैंड करके अप्रिशिएट करना शुरू कर देंगे। आज वो हालत है। पहले देखिए ब्रह्मा कुमारी को कोई मकान नहीं देता था, हम बैज लगाते थे तो हम पर हंसते थे। आज वही लोग आके अंडरस्टैंड करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये तो इतना बड़ा विश्वव्यापी संगठन हो गया, ज़रूर ईश्वरी शक्ति है। वो बाबा ने बता रहा है ये दिन भी आएगा और फिर क्या होगा, फिर जो बंधन तुम्हारे टूट, कईयों को रोका जाता था, कहाँ जा रहे हो, है ना, तो भगवान कहता है तुम्हें बांधा जाता था, ख़ास तौर पे माताओं को और कन्याओं को, वो तुम्हारे बंधन भी टूट जाएंगे। लोग स्वयं अपनी कन्याओं को समर्पित करेंगे, ये तो अच्छा मार्ग है, इस रास्ते पे ये चलें। तो भगवान ने ये सारा बताया।
फिर आज की मुरली में जो गीत बजा है वह है भोलेनाथ से निराला।
हाँ।
भोलानाथ तो शिव बाबा को कहा जाता है। इसके साथ कनेक्ट करते हुए आज बाबा ने शिव और शंकर का जो भेद है वो अच्छी तरह से समझाया। दोनों को बाबा ने कॉन्ट्रास्ट किया, जो सूक्ष्म वतनवासी वो परम धाम निवासी, शिव भोलानाथ हैं, ज्ञान के सागर हैं, शंकर जी को वो ज्ञान का सागर नहीं कह सकते।
हम्म। अब देखिए ना कि हाँ, तो भगवान ने कहा है कि ये जो शब्द यूज़ करते हैं वो किसके लिए करते हैं?
झोली भी कौन भरता है।
भोलानाथ। तो भोलानाथ अर्थात भोले भालों का नाथ, अर्थात दुनिया जिसको बिल्कुल ऐसे साधारण समझती है, इग्नोर करती है, उसको परमात्मा आके कहा जाता ना, अबलाओं को सबला बता बनाते हैं। गरीब नवाज है, जो गरीब हैं उनको भगवान आके ज्ञान से माला माल कर देते हैं, अलियाओं कुब्जाओं को तार देते हैं। तो भगवान कहता है वो कौन करता है? शिव करता है। और शिव के मंदिर अलग हैं, शिवालय कहते हैं, शंकर के मंदिर अलग हैं। तो लोगों ने शिव शंकर को मिला के शिव शंकर भोलेनाथ कर दिया, एक ही हैं। लेकिन आप देखेंगे शंकर ध्यान में बैठे हैं, सामने उसके शिव की प्रतिमा दिखाते हैं, और परमात्मा को तो किसी के ध्यान में बैठने की ज़रूरत नहीं। इसलिए बाबा ने कहा, जो कहते हैं भोले भोले भंडारी भर दे झोली, वो भी परमात्मा के लिए कहते हैं, क्योंकि वो ज्ञान का सागर है, प्रारब्ध देने वाला शंकर जी के लिए तो नहीं कहते झोली भर दे। इसी तरह भगवान ने कहा शिवरात्रि मनाते हैं, शंकर रात्रि तो नहीं उसको कहते। शिव की प्रतिमा, शिव का जो मंदिर होता है उसको शिवालय कहते हैं, शंकरालय तो नहीं कहते। तो भगवान ने सारी बातें स्पष्ट की हैं।
बाबा कहते हैं कि एक वक्त था जब सृष्टि जो थी रजो प्रधान थी, उस समय भी लोग कहते थे ऋषि मुनि आदि कि हम नहीं जानते, लेकिन आज के मनुष्य जो तमोगुणी बाबा कहते उस समय के नहीं जानते, तो आज के जो तमो प्रधान के समय के हैं वो कैसे जान सकते हैं?
हाँ, इसमें बाबा हमेशा कहते हैं कि देखो सबसे बड़ी भूल है मुझ परमात्मा को सब जगह कहना कि ऊंचे से ऊंचा परमात्मा, जिसको एक तरफ ऊंचे से ऊंचा कहते हैं, जिसके अवतार मानते हैं, और धर्मों वाले भी उसके पैगंबर मानते हैं और उसको लिबरेटर कहते हैं, हैं खोइया कहते हैं, उस कहता मुझ परमात्मा को उन्होंने सब जगह कह दिया।
हम्म। हम्म।
फिर बाबा कहता देखो जो द्वापर युग था उसमें रजो प्रधानता थी, वहाँ के भी जो ऋषि मुनि थे उन्होंने रिसर्च किया, भगवान को खोजा, क्योंकि खोज ही हमारा भक्ति मार्ग में। उस समय जब शुरू में खोज किया तो उन्होंने पाया कि मनुष्य आत्मा अल्पज्ञ है, वो तो अपने अगले पिछले जन्मों को भी नहीं जानती, तो तीन लोकों के ज्ञान को कैसे जानेगी। और ये फिर गीता में भी वर्णित है कि मैं परमात्मा जो तुमको ज्ञान दे रहा हूँ ये बहुत काल से प्राय लुप्त है, तुम अपने पिछले जन्मों को नहीं जानते, मैं जानता हूँ, है ना, भगवान ने कहा। तो जो मनुष्य आत्मा अपने पिछले जन्मों को नहीं जान सकते, तीनों लोगों को कैसे जानेंगे? तो बाबा कहता है ऋषि मुनियों ने भी कहा नेति नेति बेअंत है बेअंत है परमात्मा, हम तेरा अंत नहीं पा सके। आज भी सिख धर्म में सुबह सुबह वो कह गाते हैं कि किसे न पाया तुम्हारा अंत, ऊंचे से ऊंचा भगवान, किसी मनुष्य आत्मा ने तेरा अंत नहीं पाया। फिर ये भी कहते हैं तुम्हारी गतमत तुम ही जानी, कि जो तुम्हारी सदगति करने की मत है तुम ही जानते हो, तुम ही बताते हो। तो फिर आज ये आश्चर्य क्या भगवान कहता है कि सब में मेरे को व्यापक कर दिया, पत्थर में ठिकर में।
बाबा ने भोलानाथ का जो है बताया है कि उन्हें अपना शरीर नहीं है, निराकार हैं और पूजा भी निराकार की करते हैं, लेकिन उनकी जयंती भी ज़रूर मनाते हैं।
हम्म। हम्म। हाँ, यानी निराकार शिव को मानते हैं, इसलिए निराकार ज्योतिर्लिंगम ज्योति स्वरूप के मंदिर शिवलिंग या शिवालयों के रूप में कश्मीर से कन्याकुमारी तक हैं और उन सब के नाम परमात्मा के ही कर्तव्य वाचक हैं। कहीं अमरनाथ है, कहीं विश्वनाथ है, कहीं महाकाल है, कहीं रामेश्वर है। राम जी ने भी दिखाते हैं शिव की पूजा की, शिव ने ही उसको राम बनाया, सब बताते हैं। फिर भी बाबा कहता है पूजा निराकार की ही करते हैं। फिर भी बाबा कहता है कि वो जयंती और निराकार की जयंती क्यों मनाते हैं कि निराकार अगर निराकार ही रहता तो जयंती मनाने का मतलब नहीं था।
जयंती।
शिव जयंती और शिवरात्रि भी मनाते हैं। रात्रि का मतलब ज्ञान अंधकार के समय परमात्मा शिव अवतरित हुए और उनका जयंती का मैंने उनका अवतार है। किसी के शरीर को धारण करके अन्य आत्मा के वो प्रवेश करके उसके शरीर का आधार लेते हैं। ये भी गीता में लिखा हुआ कि मैं परमात्मा माता के गर्भ से शारीरिक जन्म नहीं लेता, मैं प्रकृति को अधीन करके अवतरित होता हूँ। तो भगवान वो सारा बता रहे हैं। फिर बाबा ने इसमें ये भी बताया है कि मैंने जो ज्ञान दिया था वो कि संस्कृत में नहीं दिया था और श्लोकों के रूप में नहीं दिया था। भोली भाली माताएं संस्कृत और श्लोक कैसे जानें, क्योंकि परमात्मा के अवतरण का समय कलयुग का अंत है। कलयुग में जो प्रचलित भाषा कौन सी होती है, जो आजकल की हिंदी भाषा है। तो भगवान कहते हैं मैंने तो उसी रूप में ज्ञान दिया था, बाद में उसको लिपिबद्ध जिसने लिखा है उसने उसको श्लोकों के रूप में संस्कृत में लिखा। हाँ,
एक बात इसमें और जो बाबा ने समझाई और सबके जानने योग्य है कि बीच में किसी को भी मुक्ति नहीं मिल सकती है।
हाँ, अब देखिए ये भी भगवान बताते हैं कि ऐसा नहीं है कि कोई नाटक चल रहा है और उसमें एक्टर्स ने एंड तक पार्ट बजाना है, कोई एक्टर बीच में कहे कि मैं चले जाता हूँ, है ना। तो मुक्ति कहता है कि सिस्टम है, आत्माएं सृष्टि पर आती हैं और आती जाती हैं अपने नंबर के अनुसार। सतयुग में आते हैं देवता, फिर त्रेता में दूसरे, फिर तीसरे, फिर अन्य धर्मों वाले, लेकिन वापस नहीं जाते। वापस सभी अंत में जा, जाते हैं क्योंकि नाटक ऐसा। तो कोई बीच में ये समझे मुझे मुक्ति मिल जाए, ये इसी प्रकार से है कि कोई खेती करता है तो खेती में आप जानते हैं फसल पहले उगती है, फिर बढ़ती है, फिर फल फूल देती है, बाद में काटी जाती है। कोई आजकल तो लोग छोटे पौधे को ही काट लेते हैं। भगवान कहता है ये यहाँ आ, मतलब अमर्यादा करते हैं। परमात्मा की मर्यादा यही है कि ऐसे नहीं कोई आत्मा परमात्मा को याद करे मुक्त हो जाए। मुक्त कोई हो ही नहीं। मुक्त मैंने इस सारे नाटक के पाठ से छूटना। जब आपके हिसाब किताब बने हुए हैं, आपने जन्म लिया तो हिसाब किताब को ख़त्म किए बगैर आप मुक्त हो ही कैसे सकते हैं।
इसमें बाबा की मुरली में आज एक बात और जो श्रीमद् भगवत गीता के रचयिता के बारे में है, स्पष्ट करते हुए हैं, समय को भी सिद्ध करना है। बाबा कहते हैं श्री कृष्ण को तो कहते हैं वैकुंठ का प्रिंस, और फिर कहते हैं उन्होंने इस गीता सुनाई, और फिर बताते हैं कि असुर और ये लोग थे देवताएं, तो देवताएं और असुर ये इकट्ठे वास नहीं कर सकते। देवताएं देवताओं की दुनिया में होते हैं और वो वहाँ होते हैं। दूसरी बात ये भी कही जाती है कि देवताएं कभी भी पतित सृष्टि पर पांव नहीं रखते, तो ऐसा कैसे हो सकता है?
अब देखो ना, बाबा ने ये बहुत ही गहरी चीज़ है जिसको परमात्मा स्वयं आके एक्सप्लेन करते हैं, और इसका एक्सप्लेनेशन बहुत ज़रूरी है, क्योंकि परमात्मा जब आते हैं तो कहते हैं मुझे याद करो तो तुम्हारे विक्रम विनाश होंगे। अब परमात्मा कौन है उसको जब तक उसी रूप में याद नहीं करेंगे तो विक्रम विनाश नहीं होंगे। अब भगवान ने गीता में कहा हुआ है कि मैं जो हूँ, जो हूँ जैसा हूँ उस रूप से मुझे याद करो। इसलिए बाबा कहता है कि अब उन्होंने, लेखक ने श्री कृष्ण का नाम गीता पे लिख दिया, और बल्कि गीता में ही है कि जब विराट रूप अर्जुन ने देखा तो उसके बाद उसने कहा कि हे परमात्मा, मैं तो तुम्हें कृष्ण समझता था। ये भी लिखा हुआ कि तुम कृष्ण नहीं हो, लेकिन इस बात को दुनिया पढ़ जाती है। तो भगवान कहते हैं सोचो कि श्री कृष्ण वैकुंठनाथ, सतयुग के प्रथम महाराजकुमार, सर्वश्रेष्ठ सोलह कला संपूर्ण देवता, और जिनको पीपल के पत्ते पर भी दिखाते हैं कि पहला पत्ता नई सृष्टि कल्प वृक्ष का है, वो भला कलयुग में कैसे आएंगे? क्योंकि गीता तो भगवान ने पतित दुनिया में सुनानी, पतित दुनिया में तो देवताओं की परछाई भी नहीं पड़ती। तो इसलिए मैं निराकार तो आ सकता हूँ कि मैं निराकार कलयुगी मनुष्य के शरीर का आधार लेता हूँ, लेकिन कृष्ण जो मैंने बनाए देवता, सर्वश्रेष्ठ देवता, वो कैसे आएंगे? फिर बाबा दूसरी बात कहते हैं कि देवताओं की दुनिया अलग है, वहाँ पर हिंसा होती ही नहीं, उस वो दुनिया ही अहिंसा परमो धर्म से शुरू होती है। विष्णु की खानदान है और विष्णु को कहा जाता है वैष्णव। आज भी किसी होटल में मांस नहीं करता तो वैष्णव होटल कहते हैं। तो ऐसे देवता जिनकी दुनिया में शेर और गाय भी एक घाट जल पीते हैं, वो हिंसा की दुनिया में कैसे आ जाएंगे और हिंसा करवाएंगे कैसे? तो भगवान कहता है देवताओं का लोक ही अलग है, हिंसक लोगों का लो, लोक ही अलग है। उन्होंने देव असुर संग्राम दिखा दिया कि देव असुर और देवता लड़े, अब देवता कैसे लड़ेंगे? और ये दिखा दिया कि देवता किसी ऊपर के लोक में रहते हैं और असुर गड़ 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 कर करते उस लोक में जा रहे हैं।
हम्म।
असुर तो देवलोक में जा ही नहीं सकते, रात और दिन इकट्ठे नहीं रह सकते, अंधे अंधकार और उजाला इकट्ठे रह ही नहीं सकते। जहाँ रोशनी है वहाँ अंधकार होता ही नहीं।
इसलिए भगवान कहता है कि मेरी शिवरात्रि मनाई जाती है, ब्रह्मा की रात्रि कही जाती है, देवियों का जगराता करते हैं। मैं परमात्मा ब्रह्मा के रूप में आकर माताओं के द्वारा कल्याण करता हूँ, जिसके नदियों के रूप में गायन है, कई बातें हैं। लेकिन श्री कृष्ण कहाँ से आ गया? तो बाबा समझाते हैं, श्री कृष्ण के शरीर को याद करना, परमात्मा को याद करना हो भी नहीं सकता। श्री कृष्ण देवता है, परमात्मा नहीं है। उनको लॉर्ड कृष्णा कहते हैं, मैं गॉड शिवा हूँ।
बाबा हम बच्चों को कहते हैं कि मैं देखो तुमको कोई भी प्रकार की तकलीफ नहीं देता हूँ, मैं सिर्फ तुमको इतना ही तो कहता हूँ, मुझे याद करो, अपने वर्षे को याद करो।
हम्म, हम्म,
इसको ही कहा जाता है अजप्पा जाप।
हम्म,
तुमको मुख से नहीं कुछ कहना है, परंतु साइलेंस में बाबा को घर बैठे भी याद करना है।
हम्म, हम्म। क्योंकि जो कहते हैं ना निरंतर याद करो, अब मुख से बोलकर आप निरंतर तो नहीं भगवान का नाम ले सकते। अजपा जाप मैंने जाप करो, यानी बार बार कहो, लेकिन बो, बोलो नहीं, तो मानसिक तौर पे कहा गया। लेकिन परमात्मा इससे भी दूर ले जाता है। वो कहते हैं कि ये तो एक समझ की बात है कि मैं आत्मा हूँ, परमात्मा मेरे पिता हैं, उनको मैं याद करूँगा तो मुझे सतयुग का वर्षा मिलेगा, अर्थात मेरी सदगति होगी। इसको याद रखना है बस।
हम्म। अब बाबा ने कहा ना कि क्या क्या तुमको याद रखना है।
हाँ, हाँ,
मौत सामने खड़ा है, सबकी वानप्रस्थ अवस्था है, वापस घर जाना है, घर को याद करना है, अपने बंधन तोड़ने हैं।
हाँ, हम्म, हम्म, हम्म,
बुद्धि टूटेगी तब जब तुम याद करोगे, विक्रम विनाश होंगे।
हम्म,
बाबा कहते ये बातें याद करते रहो तो तुम्हारी बुद्धि में अजप्पा जाप चलता रहेगा,
हाँ, आप पे चलता रहेगा। क्योंकि उधर जोड़ेंगे तो इधर टूटेगा, अगर उधर जोड़ेंगे नहीं, कहें ये टूट जाए टूट जाए तो बुद्धि भटकेगी, ये होगा ही नहीं।
वो नहीं होता है।
आसान तरीका बताया है। तो सार उसका ये है, इस समय वानप्रस्थी अवस्था है, मृत्यु सामने खड़ी है, विनाश के आसार सारी दुनिया देख रही है आज तो, ये बिल्कुल मृत्यु के हम कगार पर खड़े हैं, कब हो जाए पता नहीं, पर तैयारी पूरी है।
हम्म, हम्म।
उससे पहले पहले परमात्मा को याद करके अपने हिसाब किताब चुकतू करे, अपना वर्षा ले लो।
बाबा ने बहुत अच्छा कहा कि देखो शास्त्र तो भक्ति मार्ग के हैं, शास्त्रों की इज्जत भी बहुत रखते हैं, परिक्रमा कराते हैं, जैसे चित्रों की परिक्रमा कराते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
अब बाबा कहते हैं इन सबको भूलो, बिंदु हो जाओ, जीरो बन जाओ, बिंदु लगा दो और कोई बातें सुनो नहीं।
हम्म,
बाबा ने hear no evil, see no evil, talk no evil को इसके साथ जोड़ा।
हम्म।
बाबा कहते हैं सिर्फ बाप के सिवाय और किसी की भी बात नहीं सुनो, अशरीरी बनो, सब कुछ भूल जाओ।
अब देखो बाबा ने हम, हमारी रस्में जो हैं उसको बताया है, फिर उसके भावार्थ को बताया है कि उसका वास्तविक रहस्य क्या है और उसके ऊपर चलो।
कितनी सारी बातें गई।
अब हम क्या करते हैं कि श्रद्धा भावना से चित्रों को, मूर्तियों को घुमाते हैं, है ना, उनकी या, निकालते हैं।
हम्म।
आप देखेंगे पुरी में रथ यात्रा निकालते हैं कई जगह। फिर शास्त्रों का भी उतना ही सम्मान देकर लोग शास्त्रों को अपने सिर पर रख करके सम्मान से उनको, उनकी भी यात्रा निकालते हैं, फेरी निकालते हैं। अब भगवान कहता है ये तो तुम करते आए, लेकिन अब मैं हूँ विचित्र, मैं हूँ सिर्फ एक बिंदु रूप ज्योति बिंदु परमात्मा, तुम भी विचित्र आत्मा हो, मैं तुमको भी परिक्रमा कराता हूँ, लेकिन क्या कि आत्मा समझकर अपने चारों युगों के चक्कर को याद करो, जिसको बाबा कहते हैं सुदर्शन चक्कर घुमाओ, कि मैं आत्मा सतयुग में देवता थी, चौ-, सोलह कला संपूर्ण थी, त्रेता में चौदह बनी, फिर मैं भगत बनी, फिर मैं आकर के कलयुग में आ गई पतित बनी, फिर ब-, मुझे विराग हुआ, भगवान ने मुझे अब वापस लगे। इस यात्रा को करोगे तो आत्मा के अंदर वो संस्कार भरेंगे। और बिंदु बन के बिंदु को याद करके और सब कुछ जो तुम पहले करते आए हो उसको छोड़ के तो तुम्हारी सदगति होगी। इसी को कहा गया सर्वधर्मान परित्यज माम एकम शरणम व्रज। ये जो तुम करते आए हो अब इसको छोड़ो, मुझे याद करो, मन में वो परिक्रमा करोगे, वो संस्कार भरोगे तो तुम सचमुच मेरे पास आ जाओगे।
बाबा ने साथ में दो बातें और कही हैं आज, आप ही पूज्य आप ही पुजारी का, और दूसरा हम सो का अर्थ।
हम्म, हम्म। हाँ, दोनों बातें लिंक हैं। बाबा कहते हैं पूज्य और पुजारी तो तुम आत्माएं बनती हो, तुमको तुम ही देवता बनते हो और तुम ही फिर आकर के नीचे आते हो तो मैं तुम्हें फिर पूज्य बना। मैं परमात्मा तो ना पूज्य बनता हूँ ना पुजारी बनता हूँ, ना मैं सतयुग में आता हूँ ना मैं कलयुग में आता हूँ, जन्म मरण में आता ही नहीं। फिर इसी को हम सो सो हम का कई लोग मंत्र देते हैं, वो ये कहते हैं हम सो परमात्मा, परमात्मा आत्मा बनाओ। बाबा कहता है ये नहीं है, हम सो देवता, देवता सो हम।
वरदान है अपने भाग्य की स्मृति से सदा खुशी में डांस करने वाले खुश नसीब भाव। अमृत वेले से रात तक आप ब्राह्मण बच्चों को जो श्रेष्ठ भाग्य मिला है उस भाग्य के लिस्ट सदा सामने रखो। वह मेरा श्रेष्ठ भाग्य जो भाग्य विधाता ही अपना हो गया।
हम्म,
इसी नशे में सदा खुशी की डांस करते रहो, कुछ भी हो जाए, मरने तक की बात भी आ जाए लेकिन खुशी नहीं जाए, शरीर चला जाए लेकिन खुशी ना जाए।
हम्म, हम्म। हाँ, ज्ञान की तो ये पराकाष्ठा है ना।
स्लोगन है, हर्षित मुख रहना है तो साक्षीपन की सीट पर बैठ दृष्टा बनकर हर खेल को देखते चलो।
हाँ, इसको नाटक समझ के।
ये थी बाबा की आज की मुरली। मुरली में बाबा ने जो वरदान दिया है, अपने भाग्य की लिस्ट बनाओ, कौन कौन सा भाग्य हमें प्राप्त हुआ है। हर एक व्यक्तिगत रूप से अपनी वो लिस्ट तैयार करें। यही आज हम होमवर्क लेंगे। ओम शांति।